अपना विश्वस्मीत न्यूस चैनल राश्टे नवाचार ने देश का सर्वच्य संमान कि इसे हमारे देशने भारत रत्न हो टो के से यूदहान मंत्रिया में अबेक्षा नरेंद्र मोदी जी को लाउन किया किया आइपीयल गोटाला किया एलाइसी गोटाला किया और मदू कोड़ा मदू कोड़ा कांड आप सब को ध्यान होगा कि किस प्रकार से मदू कोड़ा मुख्यमंत्री बने और मुख्यमंत्री बनने ही पंते ही उन्होंने करोड़ों रुपय का गोटाला किया साथ ही सबरीन गोटाला मंदिर कनेक्शन गोटाला किस प्रकार के गोटालों की यदि एक वैरिस के यार की जाए तो वह यहाँ पर बेखकर पूरे दिन इन गोटालों को गिना सकता हूँ मगर ये गोटाले की लाइन खत्म खत्म नहीं होगी और यदि इन साथी गोटालों की राशी को जोड़ लिया जाए तो ये राशी लगब बारा लाग करोट रुपे की राशी होती है जो कॉंग्रेस न अपने कारिकाल में गोटाले करने का काम किया है एक समय हुआ करता था जब लोग आपस में मिलते थे और सरकार की बात करते थे तो कहते थे कि कॉंग्रेस की यूपीय की सरकार अब न जाने अगला कों साथोटाला करने वाली है पता नहीं है कों साथोटाला होगा लेकिन जैसे ही 2014 में नरेंद्र मोदी जी आये लोगों का मत बिलकुल बदल गया अब लोग जब आपस में मिलते हैं तो सरकार के बारे में बात करते हैं कि नरेंद्र मोदी जी ने राम मंदिर बना दिया नरेंद्र मोदी जी ने धारा 378 अटा दी नरेंद्र मोदी जी ने प्रिपल गला के विरुद कानून लेकर आए नरेद्र मोदी जी पाकिस्तान, अफकानिस्तान, बांगला देश में रहने वाले हमारे अल्पशंग के खिंदू भाईयों के लिए इनकी नागरिक्ता के लिए कानून लेकर आये हैं नेत्र मोदी जी उसपकार से कारिकर रहे हैं लेकिन अब लोग नरेद्र मोदी जी के कारिकव को नरेद्र मोदी जी की युजनाओं का इत्जार करते हैं निश्चित रुप्टे नरेंद रुपोदीजी जिस पकार से कारी कर रहे हैं कि देश उनती की ओर जा रहा है गाउं गरीव मजदूर किसान अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती अन्वी पिशावर सभी लोगों के जीवर इस तर में जो बतलाव आया है को नरेंद रु लगी रहती है कि किस तरह से इस देश का विकास किया जाए अभी उन्होंने इस देश के रेल्वे स्टेशन की जो पिचापतर मर्शों से हलक खराब थी उसकी गुनवत्ता को ठीक करने का संकर्प लिया और तेरा सो से अधिक रेल्वे स्टेशन को सुची बत करके प्रधम चरण में 508 रेल्वे स्टेशनों का विकास करवाने का कारे प्रारम में किया है कि पॉस्ट कहके संभोधित करते हैं चर्णों को छूकर उनका अभिवादन करते हैं आज विश्यों में जो भारत का मान सब्मान बढ़ा है उसमें नरेद्र मोदीजी का मार्दशन उनका नेत कि बात में कितों किया आपका केना इन 20 सालों को नेते हैं तिन भारती जिन्ता पार्टी की जो 20 सालों के सरकार में उसका रिकोर्ट काड़ पेश किया था इसमें जो सबसे बड़ी और महत्पुन जो बात है वो यह है कि कॉंग्रेस के कारिकाल में बजट 25,000 करोन का हुआ कर लाग करोर रुपे से अधिक का हो गया है पहले मद्दप्रदेश ती पहचान तूटी सणके हुआ करती थी बंद बिजली हुआ करती थी लाइट आती कम थी जाती ज्यादा थी उस समय जब मिस्टर बेंटाडार का शाशन था दो हजार तीन के पहले जिन विध्यारतियों ने अपनी पढ़ाई को पूर्ण किया है उनसे एक बाद जाकर पूझिए कि परिक्षा के दोरान उन्हें पढ़ाई करने में कितनी परिशानी का सामना करना पड़ता था क्योंकि पूरे दिन और पूरी रात लाइट नहीं होती थी आज इस प्रकार से बत्रदेश के वह किवल्टी आगाई शिवरा सिंग चौहां साब आओ गरीब गरीब गरीद भाईया वाई सहार है बाईया जी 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 अनुचुची चाती अनुची जन जाती माहिक लगा और किये उन्होंने विचार किया लाइटली बहनाओं को एक हजार उपया प्रती माहों के खाते में डारेक्ट डालने का काम शिवरा सिंग चौहां साहब ने किया अभी आपने देखा होगा कि जिन चात्राओं को बारवी में सर्वत चंक प्राप्त हुए है एसी चात्राओं को मुक्यमंत्री इस्कुटी योजना के अंतरगत इस्कुटी देने का काम मुक्यमंत्री आदानी शिवरा सिंग चौहां साहब ने किया है आज पूरे मद्ध प्रदेश में सिचाही का रगबा पड़ गया और यह लगबक साथ गुना बढ़ा है 2003 के पहले सिचाही का रगबा जो होता था उससे साथ आठ गुना सिचाही का रगबा मुक्यमंत्री शिवरा सिंग चौहां साहब के नेत्रत मार्दशन में बढ़ा है गाओं गरीब मजदूर किसान दलित शोशीत पिडित अनुसुचित जाती अनुसुचित जन जाती अन्नी पिछणावर सभी का खयाल मुक्यमंत्री जी आदनी शिवरा सिंग चौहां साहब की सरकार ने एक एहम सवाल है आप से आपने कहा अभी कि जो पचास साल में नहीं ह नरेंद्र मोदी जी का मारतशन नरेंद्र मोदी जी का नित्रत इस देश को चांद तक लेकर गया है और जिस प्रकार से चद्रेयान तीन की लेंडिंग चांद पर सफलता पुर्वाब खुई है आज देश विश्व के उन चार देशों में शामिल हो गया है जो चांद तक पहुचे है नरेंद्र मोदी जी की फ्लब्दी ये है कि उन्होंने गाउं गरी मजदूर किसान दली शोशित पुलीत का दो ध्यान रखा ही है साथ ही विज्ञान के शेत्र में और आंत्रिक्ष के शेत्र में भी नरेद्र मोदीजी के लेकरत्र में उनके मारतर्शन में देश निरंतर विकास कर रहा है